व्यूअर्स फाइनली हमने फैसला कर लिया, हम करने वाले हैं khan ki shaadi और हमें एक खूबसूरत प्यारा सा रिश्ता चाहिए और जल्दी से जल्दी रिश्ता है सा खान मिल जावे।
हाँ बिल्कुल जल्दी से जल्दी मिलेगा।
रेडी है, फुल रेडी है, कितने आना हो बाद कमे कि नहीं, फुल रेडी है।
रेडी रेडी फुल रेडी हाँ मैं। नहीं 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 फुल रेडी है फुल रेडी।
तो व्यूअर्स जल्दी से आप सब भी कोशिश करें, मैं भी कर रही हूँ, खान भी कर रहे हैं। इसके लिए फौरन से हमें एक अच्छा सा प्यारा सा खूबसूरत सा खान जैसा रिश्ता चाहिए, मतलब कोई यंग नहीं चाहिए, एजड चाहिए, चालीस पचास साल की चलेगी। ते बड़ा ही घोटा लगेगा अज, पूरा घर थक जाएगा। अम्मी अज सारे इंज कोट कोट के कोट कोट के रखेगी। भाई व्यूअर्स आज हमारे घर में क्या होने वाला है, क्या बनने वाला है, हम क्या करने वाले हैं, ये सब देखने के लिए आप इस व्लॉग के साथ बने रहें। इस व्लॉग को एंड तक देखें। आप सब आज के व्लॉग को बहुत एंजॉय करेंगे क्योंकि मैं बड़े फनी तरीके से आज आपको ये सब बताने वाली हूँ जो कि मैंने सोच रखा है। तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरी सोच को पूरा करने में मेरे साथ रहेंगे, तो आगे एंड तक चलेंगे ताकि आप लोगों को पता चलेगा कि हम इस व्लॉग में क्या करने वाले हैं। मेरा फेवरेट साग बन रहा है, ओ my God. सुबह का टाइम है, आज फिर हम सुबह सुबह उठ गए और सबसे पहले हमारे घर में चाय बन रही। क्यों खान साहब?
हाँ जी चाय ਇਹਨਾਂ ਚਾਹ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲਈ, ਮੈਂ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣ ਡਿਆ।
चाह चाह नाल जिंदा खान दे जेड़ी भोरा को जान है ना, ये जो जान है अगर चाय ना पिए तो खान में ये भी नहीं रहेगी। हैं
ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਐਵੇਂ ਗੱਲ ਹੀ ਹੈ।
<laughs> पहले चाय भाई, मुझे इसके बाद कावा बना के देना है, ठीक है।
ਕਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਕੱਲ ਕੱਲ ਬਾਜੀ ਨੇ ਹਾਂ ਚਾਵਲ ਖਾਣੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹ ਲੱਭ ਗਈ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਕੱਢ ਜਾਵਾਂਗਾ।
<laughs> खान ने चा खान मैं सोच रही जिवें दा तू हैगा तेरे फन्नी वीडियो ना बनानियां शुरू कर देगी।
ਬਣਾ ਲਓ ਸਹੀ ਹੈ।
<laughs> ऐसे बाबे आते हैं ना फन्नी वीडियो में, तो हम भी खान की स्टार्ट करते हैं।
ਹਾਂ
कोई फन्नी काम कर लेगा, की करेगा?
ਕਰ ਲਾਂਗਾ ਮੈਂ। ਕੀ ਕਰਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਆਖੋਗੇ ਮੈਂ ਉਹ ਹੀ ਕਰ ਲਾਂਗਾ।
ओ एक तू करना उन्हें पता नहीं किवें करके करके तो वहा जरा।
ਕਿਹੜਾ ਉਹ ਲੱਤਾਂ ਧੌਣ ਤੇ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ?
हाँ हाँ
ਆਈਏ ਬਹਰਹਾਲ ਮੈਂ ਖਾਧੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਰੱਖ ਕੇ ਵਹਾਣਾ ਜੇ ਰੱਖ ਮੈਂ ਦੋਵੇਂ ਲੈਣਾ, ਰੱਖ ਮੈਂ ਦੋਵੇਂ ਲੈਣਾ।
<laughs> ये देखना अच्छा चल एक रख के वहा। ये देखना जी, ये देखना जी, ये देखना, ये बाब, ये बाबा क्या करने वाला।
ਹਲੋ
ओ my God, इधर वेख, इधर वेख, इधर वेख तो सही।
ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਤਰਾ ਹੀ ਨਾ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਯਾਰ।
<laughs> क्या कोई ऐसे कर सकता है? <laughs> खान दोनों टांगे अपनी गर्दन के ऊपर रख लेता है।
ਹਾਂ
<laughs> हमारी सुबह का आगाज हो चुका है। जैसे मैं उठी अभी बस उठते सारी ये पहला क्लिप मैं बना रही हूँ और आज फिर मैं सुबह सुबह उठ गई हूँ। रात को जल्दी तो नहीं, खैर सोई तो देर से ही थी, लेकिन अब मैं रूटीन बना रही हूँ कि सुबह जल्दी उठने की और दिन दिन में अपना व्लॉग बनाए करेंगे। और आज के व्लॉग का अभी कर लेते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। Welcome back to my channel. आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल bebo ki Roshni. तो हम भी कोशिश करेंगे कि अच्छे अच्छे व्लॉग बनाएं और आप अपनी जो है ना रूटीन आपके साथ शेयर करें। उठते कब हैं, सोते कब हैं और पूरे दिन में हम लोग क्या करते हैं। फिलहाल खान ने चाय शाय रेडी कर ली। क्यों खान?
ਹਾਂਜੀ ਚਾਹ ਮੇਰੀ ਰੈਡੀ ਹੈ।
यहाँ पर जीम शहजादा भी उठा हुआ है।
सारे उठे हुए वहां पर, अम्मी भी बैठी हुई है पीढ़ी के ऊपर, अम्मी भी चाय पीने के लिए रेडी, मतलब सारे उठे हुए। असद ने तो नाश्ता भी कर लिया और हमने अभी करना है। जीम ने कर लिया है, नान खाया है, नहीं खाया? चलो मैं और जीम एक साथ खाएंगे भाई। तो यहाँ पर बन रहा है मेरे लिए कावा। आप सोच रहे होंगे कि ये कैसा कावा है। इसके अंदर डाला हुआ है अदरक और लहसुन, और जब ये अच्छी तरह से पक जाएगा तो फिर इसके अंदर काली पत्ती थोड़ी सी डालेंगे और थोड़ी सी चीनी डालेंगे, और फिर इसका एक प्याला भर के मैं पीऊँगी और एक प्याला दो तीन घंटे बाद मैं पीऊँगी। ये मुझे पीना है अदरक और लहसुन का कावा। अदरक लहसुन कच्चा मैं खा नहीं सकती तो मैं कावा बना के पी रही हूँ। तो बिल्कुल गर्मा गर्म मेरा कावा रेडी हो गया, अभी जल्दी से इसको पी लेते हैं। आज हमारे घर बनेगा साग। ये ताज़ा साग लेके आए अम्मी और खान गए थे बाजार। खान ਕਿੰਨੀਆਂ ਗੁੱਠੀਆਂ ਲੈਂਦੇ ਸਾਗ ਦੀਆਂ?
ਚਾਰ ਤੇ ਚਾਰ ਸਾਗ ਕੀਆਂ, ਤਿੰਨ ਪਾਲਕ ਦੀਆਂ।
ਚਾਰ ਸਾਗ ਦੀਆਂ। ਉੱਤੋਂ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਹਨੇਰੇ ਚ ਆ ਰਿਹਾ।
ਖੜੋ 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 ਖੜੋ।
नहीं नहीं, रोशनी इधर है ना तो।
ਅੱਛਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ।
अच्छा, आज हम साग बनाएंगे। आज पक रहा है साग मज़ेदार सा, और मैं आपको बता देती हूँ कि हमारे घर में साग कैसे पकता है, क्योंकि साग तो अम्मी ही पकाती है और अम्मी का बहुत बहुत फेवरेट है। सबसे पहले जी उसको कटिंग किया जाएगा, बड़ा ही बारीक। अगर मोटा कट हो गया तो जिसने मोटा काटा मेरे जैसे ने, उसकी खैर नहीं है, मेरी अम्मी उसकी तबाही उतार दे <laughs> तबाही उतार देगी, कहेगी तुम्हें पता नहीं है, तुम्हें तरीका नहीं है, तुम्हें लखण नहीं है, उठ जाओ इधर से, मैं खुद ही कर लेती हूँ। तो मुझे लगता है कि भाई मैं हूँ या कोई भी हो, जब अम्मी कोई काम कर रही होती है तो हम लोग जब वहाँ जाके अम्मी की पसंद का काम नहीं करते तो उसका मतलब ये होता है कि हमने जानबूझ के काम गवा दिया है कि ताकि अम्मी ही सारा कर लें। लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करती, मैं कटिंग बिल्कुल भी नहीं <laughs> करती। कटिंग मुझे करनी आती है लेकिन मैं करती नहीं हूँ। अम्मी को मेरी कटिंग पसंद नहीं, अम्मी कहती तुम मोटी कटिंग करती हो, मैंने बारीक कटिंग करनी है, तो इसलिए साग की टोटल कटिंग अम्मी ने हेल्पर से भी मदद नहीं लेनी उसकी कटिंग में, मतलब हेल्पर को भी अम्मी को उसकी कटिंग भी नहीं पसंद। भाई जिसको मेरी नहीं पसंद उसको हेल्पर की कहाँ पसंद आएगी, ठीक है। तो अक्सर होता है कि कुछ लोग मतलब एक काम मुझे पसंद नहीं तो मैं किसी दूसरे को बोलती हूँ कि ये साथ करो और वो सही नहीं करेगा। कुछ लोग जानबूझ के भी ऐसा करते हैं, लेकिन हमारे घर में ऐसा नहीं होता, मतलब जैसा आता है वैसा ही हम करते हैं। तो कटिंग अम्मी खुद करेगी, उसके बाद वाश भी अम्मी खुद करेगी कि भाई अगर दूसरे किसी ने वाश किया उसके अंदर कोई भी किरक शिरक चली गई, कोई भी, यानी क्योंकि साग ज़मीनों में होता है, खेतों में होता है, तो वहाँ पर मिट्टी होती है, धूल होती है, रेत होती है, तो उससे ये जो ना अच्छी तरह से वाश करना चाहिए। अगर ज़रा सी भी उसमें चली गई तो पूरे का पूरा साग ख़राब हो सकता है। यानी वो किरक जब आप खाओगे मुंह में आएगी रेत मिट्टी, तो फिर वो मज़ा नहीं आएगा। खा तो सकता है बंदा मिट्टी वाला भी, क्योंकि इंसान मिट्टी का ही पुतला है, मिट्टी में जाना है, लेकिन खाने में फिर वो टेस्ट नहीं रहता। तो इसलिए साग को वाश भी अम्मी खुद करेगी। और आप सबने बताना है कि आपको ये मेरी बातें कैसी लग रही थी या फिर कैसी लग रही हैं। तो अगली बात करने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक और शेयर करो, लाइक ठोको, जल्दी से सब्सक्राइब ऐसे टच करो, सब्सक्राइब करो और आल पे करो तो बस खलास, फिर आपको हर मेरी वीडियो मिलती रहेगी जब जैसे जैसे आएगी। तो जनाब साग वाश होने के बाद एक बड़े सारे पतीले में हम बड़ा खुला सारा पानी डालेंगे, उसके अंदर हम साग डालेंगे तो चढ़ा देंगे चूल्हे के ऊपर। ये सारी चीज़ें बातें मैं आप लोगों को यहाँ बैठी बता रही हूँ क्योंकि वो सब कुछ नहीं दिखा सकती, क्योंकि मैं रही हूँ कहीं जा, तो इसलिए जब तक मैंने वापस आना है तब तक साग ये लेंगे पका के खा। तो इसलिए मैं आपको ज़बानी ज़बानी बताती हूँ साग कैसे बनना है। अच्छा, बॉयल के लिए उसको रख दिया जाएगा। जब वो उबल उबल के उबल उबल के बिल्कुल उसका कान बच्चा कोलू पीट दिया जाए, <laughs> कान बच्चा कोलू पीट दिया जाएगा, बिल्कुल उसका मलीदा बन जाएगा। तो उसके अंदर जो एक्स्ट्रा पानी रह जाएगा गलने के बाद वो निकाल दिया जाएगा। और साग के अंदर सब्ज़ मिर्चें अच्छी तरह कुट के दौरी के अंदर, यानी ऐसे कुट के जैसे चटनी कुटते हैं ना, उसी तरह मिर्चें कुट के पीस पास के उनको डाल दिया जाएगा साग के अंदर। और फिर हमारे घर में है एक कोटना, यानी वो लकड़ का इतना बड़ा, जैसे मेरा मुंह है ना एडा वड्डा <laughs> मेरे मुंह जिड्डा वड्डा कोटना, उसको भी साग वाले पतीले के अंदर डालेंगे और उसको अच्छी तरह से घोट घोट के पूरा जोर लगा देंगे पूरे घर के लोग। अम्मी घोटेगी, जब अम्मी थक जाएगी अम्मी कहेगी आ जा खान कोट, फिर खान के अंदर बेचारे जोरदार है कोई नहीं, <laughs> खान ਐਵੇਂ ਉੱਤੇ ਰਿੜਦਾ ਰਹੇਗਾ, ओ ओ ओ करदा रहेगा। अम्मी कहेगी दफा परा, ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਵੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਤੇ ਤੂੰ ਤੇ ਅਸਲੋਂ ਹੀ ਮਰਿਆ ਪਿਆ, ਤੇਰੇ ਤੇ ਖਾਨ ਜਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇੰਨੀ ਤੂੰ ਚਾਹ ਪੀਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਤੂੰ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਖਾਲੀ ਦੁੱਧ ਹੀ ਪੀ ਲਿਆ ਕਰ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਤੇਰੇ 'ਚ ਜਾਨ ਤੇ ਆਵੇ। ਖਾਨ ਕਹੇਗਾ ਬੇਬੇ ਮੈਂ ਬੁੱਢਾ ਬੰਦਾ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਾਂ। ਅੰਮੀ ਕਹੇਗੀ ਚੱਲ ਉੱਠ, ਦੂਜੀ ਕੁੜੀ ਕੰਮ ਵਾਲੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ। ਉਹ ਆਈ, ਉਹ ਆਏਗੀ, ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਘੋਟੇਗੀ। ਅੰਮੀ ਕਹੇਗੀ ਲੈ ਇੰਜ ਘੋਟੀ ਦਾ ਸਾਰਾ ਬਾਹਰ ਡੋਲੀ ਜਾ ਰਹੀ। अम्मी ने कहना ऐसे घोटते हैं, सारा बाहर गिराई जा रही, उसको हिला हिला के ਛੱਡ ਦੇ ਮੈਂ ਆਪੇ ਹੀ ਕਰ ਲੈਣੀ ਆ। ਤੇ ਬਾਅਦ में फिर मैं ਅੰਮੀ ਆਪੇ ਹੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹੱਥ ਲਵਾਣੇ ਸੀ। ਅੰਮੀ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਜ ਘੋਟ ਹੀ ਲੈਣਗੇ, ਪਰ ਇਹ ਤੇ ਕੱਖ ਜੋਗੇ ਵੀ ਨਹੀਂ। अच्छा जी, अम्मी फिर उसको खुद ही घोटेगी। घोटने के बाद अदरक कुटेगी राम सुकून से, सही ज़्यादा सारा, उसमें डालेगी अच्छा खासा घी।
अदरक को भून लेंगे, उसके अंदर पलटी मारेंगे साग की। साग की पलटी मार के उसको अच्छे तरह से उसके अंदर घी के अंदर फ्राई श्राई करके लग जाएगा भाई तड़का। फिर पकेंगी चूल्हे के ऊपर रोटियां, फिर खाया जाएगा उनके साथ साग। मेरे जैसे बंदे का अगर दिल करे तो तंदूर से रोटी मंगा ले अपनी। पच्चीस की पच्चीस की रोटी है अजीम के बीस की है, बीस की पच्चीस का नान है, है ना। <laughs> मुझे ये भी नहीं पता, अजीम का पता है, ये जाता ना खान के साथ रोटियां लेने। <laughs> और अजीम बड़ा पक्का, अजीम को बड़ा पता होता है हर चीज़ का ना। तो जनाब जिसका दिल है वो घर की रोटी खाए, जिसका दिल है वो बाजार की रोटी खाए। तो साग हो गया रेडी, देख लो मैंने पूरा साग रेडी कर दिया आपको जल्दी जल्दी में चार पाँच मिनट के अंदर अंदर। वैसे साग इतनी जल्दी <laughs> रेडी नहीं होता, साग के ऊपर पूरा दिन लगता है। तो हमारा साग भी बिल्कुल रेडी हो चुका है, हम आपको दिखाते हैं ब्रेक के बाद। तो ये साग बन चुका है, ये लोग खा भी चुके हैं और ये ठंडा भी हो चुका है और अब ये दोबारा से गर्म होगा मेरे लिए। जब मैं इसको खाऊंगी, माऊँ माऊँ खाऊँ खाऊँ माऊँ करूँगी आज मैं साग के साथ। साग मुझे बहुत ही पसंद है, वैसे मैं परोठे के साथ साग खाती हूँ, लेकिन आज मैं तंदूर की रोटी के साथ साग खाऊंगी। तो साग देख लें, बिल्कुल हम इसको ग्राइंड नहीं करते, हम इसको घोटा लगाते हैं। ये था जी हमारा साग पूरा घोटे वाला, ज़रा सा भी इसको ग्राइंड नहीं किया था। और आप लोग अगर कभी भी साग बनाएं तो उसको ग्राइंड मत करें, अगर ग्राइंड करो कि साग का पूरा स्वाद जो है ना चला जाता है, बिल्कुल भी उसके अंदर वो वाला टेस्ट नहीं आता। मुझे नहीं पसंद ग्राइंड किया हुआ, हम घोटा लगाते हैं और घोटने वाला साग बहुत मज़े का बनता है। अच्छा, कुछ लोग साग के अंदर थोड़ा सा मक्की का आटा भी डाल लेते हैं, कुछ लोग दूसरा आटा भी डाल लेते हैं, लेकिन हम नहीं डालते, हमें ऐसे ही पसंद है तो हम ऐसे ही खाते हैं। ये था हमारा साग हमारे तरीके का, आप लोगों को मैंने दिखा भी दिया है। अभी पतीली मेरे सामने पड़ी, मेरा दिल कर रहा है मैं जल्दी जल्दी टूट पड़ूं साग को, लेकिन कैसे, अभी मेरी रोटी आनी है। खान इधर आ जा, रोटी लेके आ। <laughs> रोटी तंदूर से ही मंगा लेती हूँ, उसी रोटी से खाती हूँ, बहुत मज़ा आएगा। चूल्हे के ऊपर रोटी भाई तवा शवा रखेंगे, आटा शाटा निकाल लेंगे, पकाएंगे, थोड़ा टाइम लगेगा। और मैं नहीं चाहती कि कोई थक्के टूटे मेरी वजह से, तो बेहतर है कि तंदूर पे भाई पचास रुपये देंगे, दो तीन रोटियां आ जाएंगी तो आराम सुकून से खाएंगे। खान किन्ने दी रोटी है अजीम? ਤਿਆਂ ਦੀ तू ते वध गया, ਵੀਹਾਂ दी है।
आ गया, आ गया।
किन्ने दी रोटी है खान?
केड़ी? वो ਵੀਹਾਂ ਦੀ।
सादी रोटी।
ਸਾਦੀ ਵੀਹਾਂ ਦੀ।
दो रोटियां।
ਦਾ।
नान नहीं मैनू चाहिए, मैनू दो रोटियां लिया के दे। भੱਜ अम्मी कोल पैसे फड़ ले।
ठीक हो।
अम्मी को टुट्टे पैसे हैगे हैं।
ठीक है, तू तो नहीं खानी भाई।
साग घोट घोट के तेरा ये हाल हो गया।
मैं तो जमांदर ही।
<laughs> जम्मे ही है जैसे।
ਜੰਮਿਆ ਇਹ ਦਾਈ ਨੇ ਬਹੁਤੇ ਖੇਡ ਦਿੱਤਾ।
ओ माय गॉड, <laughs> नहीं समझ आई, बिल्कुल नहीं आई। मैं समझा देनी। कहता दाई ने मैनू बहुत ही खिंच दिता, मतलब उन्हें इन्ना खिंचा, खिंच के इन्ना शलिंग हो गया। <laughs> ये पैदाइशी ऐसा है, ये नहीं, इनकी पूरी फैमिली, ये सारे बहन भाई बिल्कुल स्मार्ट स्मार्ट हैं। तो अच्छी बात है, स्मार्ट इंसान की सेहत भी ठीक रहती है, काम काज भी कर लेता है। मेरी आँख चपकने तक जो है ना खान वो स्टॉप पे पहुंच जाता है, इतनी इसकी स्पीड है माशाल्लाह। और ऐसे ही रहे। और एज भी खान की पचास साल से ऊपर है ना खान, ਪੰਜਾਹ साल तो ज्यादा है।
ਆ 50 ਸਾਲ ਉੱਤੇ ਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ।
ਵਿਆਹ नहीं कराया तो सारी उम्र ਪੰਜਾਹ साल का हो गया।
ਵਿਆਹ ਤੇ ਕਰਾਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਰਹੀ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਸਿੰਗਲ ਪਸਲੀ ਦਾ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਿਤੋਂ ਮੇਰੇ ਪੇਸ਼ ਪੈ ਗਿਆ, ਬੁੱਢੇ ਹੋਏ ਤੇ ਤੇ ਕੰਮ
ओ
ਨਹੀਂ।
ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ।
ਹੱਡੀਆਂ ਵੱਜਦੀਆਂ।
ਹੱਡੀਆਂ ਵਾਈ ਚੜ ਗਈ।
khan ki shaadi हुई थी, खैर वो लड़की की और खान की आपस में नहीं बनी, थे भी आपस में चाचे ताए के थे दोनों, इसके पता नहीं चाचे की बेटी थी कि ताए की बेटी की थी, तो चाचे की बेटी थी।
ਚਾਚਾ ਚਾਚੇ ਦੀ ਬੇਟੀ। ਹਾਂ।
अजब याद आती है,
ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਆਉਂਦੀ।
कहता है अब याद नहीं आती, पहले पहले आती थी। खान तेरा ब्याह ना कर दिया, अपन नया ट्रेंड चलाइए।
ਘਰ ਜੋ ਵੇਖੀ ਜਾਏ ਉਹ ਨਾ ਮੇਰਾ ਗੋਲਾ ਰੁੱਸੀ ਹੈ।
पहले कोई ਗੋਲਿਆਂ ਗੋਲਿਆਂ ਦਫਾ ਕਰ ਪਰੇ, ਆਪਾਂ ਵਿਆਹ ਤੇਰਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਲੱਭੀਏ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ।
ਠੀਕ ਹੈ, ਲੱਭੋ।
ਲਓ ਜੀ, ਅਰਜ਼ੀ ਪਾ ਦਿੱਤੀ YouTube ਤੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਖਾਨ ਪਸੰਦ ਆ ਜਾਵੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ
ਅਗਲਾ ਮੈਂ ਪਸੰਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੋਣਾ।
ਕੀ ਪਤਾ ਕੋਈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੀ ਤੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰ ਲਵੇ।
ਹੱਡੀਆਂ ਵਾਲੇ।
बेवा भी चलेगी और जो तलाकशुदा हो वो भी चलेगी,
ਉਹ ਵੀ ਚੱਲੇਗੀ, ਜਿਹੜੀ ਬਾਲ ਨਾ ਜੰਮੇ ਉਹ ਵੀ ਚੱਲੇਗੀ।
भी तलाकशुदा भी चलेगी, बेवा भी चलेगी। अगर किसी को बच्चा नहीं होता तो वो भी चलेगी। तो सीरियस रियल हम कह रहे हैं कि हम khan ki shaadi कर देंगे। अगर कोई रिश्ता आ जाए खान के लिए तो सारा खर्चा मैं करांगी, कोई टेंशन नहीं।
ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ।
ਓਕੇ ਹੋ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਓਕੇ ਹੋ ਗਿਆ।
ओके हो गया, तू करेगा खर्चा?
ਹਾਂ।
तेरे को पैसे ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ?
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਆਪਾਂ ਆਪਾਂ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤ ਮਦਦ ਵੀ ਲੈ ਲਾਂਗੇ ਨਾ ਬਾਹਰੋਂ।
ਆ ਜਾਂਦੇ।
ਮਦਦ ਕਿਉਂ ਲੈਣੀ, ਵਿਆਹ ਕਰਾਣਾ ਤੇ ਪੱਲਿਓਂ ਕਰੋ।
ਮੈਂ ਬੁੱਢਾ ਬੰਦਾ ਕਮਾਉਣ ਜੋਗਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾ।
ਬੁੱਢਾ ਬੰਦਾ ਪਹਿਲੇ ਵਹੁਟੀ ਵਿਆਹ ਕੇ ਲਿਆ, ਫੇਰ ਲਵਾਂਗੇ।
ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਕਰਾਉਣਾ।
तो नहीं नहीं भाई, अच्छा जी, तो खान के लिए रिश्ता भी खान मैं बोलता यूट्यूब ਤੇ हो सकता भी ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਸੰਦ ਕਰ ਲੈ, और रहना मेरे पास ही है, आराम सुकून, खाना पीना खुला, कोई टेंशन नहीं। आपके हिस्से का काम भी खान ही कर ले करेगा, क्योंकि उसको तो बेगम की जरूरत है। तो जो बंदा होता है ना जिसको जरूरत होती है बेगम की, उसके साथ बेगम बहुत खुश रहती है, ये मैं बता दूं।
ਆ ਜਿਹੜੀ ਕੰਮ ਵਾਲੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰਵਾ ਦਿਓ।
तो जिस बंदे को बेगम की जरूरत नहीं, चुप कर, बकवास ना कर। भाई खान के लिए अगर कोई रिश्ता हो तो लाजमी हम खान की धूमधाम से शादी करेंगे, व्लॉग बनाएंगे, पहले बता दूं। <laughs> क्यों खान, व्लॉग मैं बनाऊंगी।
ਪਹਿਲੇ ਬਲੌਗ ਆ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਆਪ ਹੀ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਬਰਤਨ ਵੀ ਮਾਰ ਲੈਣਾ, ਝਾੜੂ ਵੀ ਮਾਰ ਲੈਣਾ ਮੈਂ।
हाँ, काम वाली ना हो तो खान बर्तन भी धो लेता है,
ਆਪਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ।
बस आटा नहीं गुनना आता है।
ਆਟਾ ਨਹੀਂ ਗੁੰਨਣਾ ਆਉਂਦਾ, ਸਾਲਣ ਪਕਾਉਣਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ।
<laughs> सालन पका लेता है, बर्तन धो लेता है, कपड़े धो लेता है, सफाई कर लेता है, आटा गूंदना, रोटी परोंठे पका लेता है। परोंठे पका लेने, परोंठे पका लेने।
ਹੈਂ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਰੋਟੀ ਪਕਾਉਣ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ।
चलो वोटी सिखा देगी, वोटी ए, वोटी परोंठे आपने इसको सिखाने, मतलब जो भी आने वाली होगी मैं उसको कह रही हूँ। <laughs> काफी खान के साथ हंसी मजाक हो गया, और ये मजाक नहीं था, ये रियल है। मतलब अगर कोई रिश्ता मिला तो खान शादी कर लेगा, और हमारी जो डिमांड, हमारी जो रिक्वायरमेंट है, बेवा हो तो भी कर लेंगे, अगर तलाकशुदा हो तो भी कर लेंगे, अगर किसी घर में बच्चा नहीं होता, अक्सर होता है कि भाई ज़्यादा एज में जा- जाके नहीं भी हो सकता, तो उसके साथ भी कर लेंगे। मतलब ये दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे का सहारा बनेंगे। और खान की जो सैलरी है <laughs> बीस पच्चीस हज़ार रुपये ये महीना कमा लेता है, ठीक है, ये भी मैं बता दूं। और रैश, खाना पीना सब कुछ इसका हमारे ज़िम्मे है, और जो वोटी आएगी उसका भी हमारे ज़िम्मे होगा। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम उसको खाना पीना रैश सब कुछ देंगे। तो बस ये दोनों जने रहे, ऊपर इनका कमरा सेट कर देंगे, ऊपर पूरा पोर्शन खाली पड़ा तो ताकि उतला घर भी वस जावे, है ना, उतला घर भी वस जाए, ਪਿਆ ਉਜੜਿਆ ਪਿਆ है,
ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ। ਤਿੰਨ ਕਮਰੇ ਖਾਲੀ ਪਏ ਨਾ ਉੱਤੇ ਜਾਵੇ ਨਾ ਲੈਣ ਦੇਣੀ।
<laughs> क्योंकि हम सब नीचे रहते हैं।
ਆ ਹਾਂ ਅਰੇ
अगर वो आ जाएगी, अगर उसका दिल करे तो ऊपर, अगर उसका दिल करे नीचे मेरे साथ ही रहना है तो बस फिर ਜਿੱਥੇ ਖਾਨ ਸੌਂਦਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਸੋ ਜਾਇਆ ਕਰੀ, <laughs> ठीक है ना खान?
ਬਿਲਕੁਲ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ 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 ਠੀਕ ਹੈ।
हाँ जी, अगर ऊपर वो सेपरेट रहना चाहेगी तो ठीक है, ऊपर हम रूम दे देंगे। अगर वो ऊपर नहीं रहना चाहेगी तो नीचे नो प्रॉब्लम, ठीक है ना। खान मेरे लिए रोटी लेने चला गया, तो यहाँ पर मेरे लिए साग गर्म हो रहा है। अब जैसी ही रोटी आती है फटाफट खाती हूँ मैं, टेस्ट करती हूँ कैसा। वैसे अम्मी ने पकाया तो मजे तो होएगा। क्यों अम्मी जी, तुसी तो खा लिया ना?
ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਖਾਧਾ।
हाँ हूँ मैं भी खानी है फिर। तो जनाब उम्मीद है कि आपको हमारा व्लॉग अच्छा लगा होगा, और वाकई खान के लिए रिश्ता चाहिए। अगर किसी को रिश्ते की ज़रूरत हो तो वो खान के साथ कर सकते हैं। मेरे साथ राब्ता कैसे कर सकते हैं, मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ मेरे साथ राब्ता करें तो हम मिल लेंगे, नो प्रॉब्लम, नंबर दे देंगे। आप लाइव आके खान को देख लें, हम आपको देखेंगे, मिलेंगे जुलेंगे, बातचीत चलेगी। लेकिन मैं पहले बता दूं, व्लॉग बनेंगे, व्लॉग से मुझे कोई ना रोके कि वोटी व्लॉग में नहीं आनी। हाँ मैं पहले बता दूं, <laughs> ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये होगा, ठीक है। तो इसी के साथ मैं आप सबसे चाहूंगी इजाज़त। Thank you so much for watching. काफ़ी ज़्यादा मैंने हंस लिया और काफ़ी मेरा बाजू इसे उठाए उठाए आज तो मेरी कमर में भी दर्द होगी, पता नहीं ये क्यों, कितने तां तो नहीं होगी कि खान का रिश्ता करने लगे, <laughs> कहीं ऐसा ना हो कि खान का रिश्ता है तो खान ही भाग जाए वोटी लेके, हम इधर ही देखते रहे कि हम चाह रहे कि वोटी भी आ जाएगी तो ये ना हो खान भी हाथ से निकल जाए। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा। वोटी वो होनी चाहिए जो घर गृहस्थी को समझने वाली हो, जिसको पता हो कि ये बेबो है, ये मुझे ब्याह के लेके आई है, मुझे इसके साथ रहना है, इसके पास रहना है, बल्कि मेरे साथ व्लॉग भी बनाने हैं खूबसूरत खूबसूरत, आपका भी चैनल बना दूंगी, टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। तो और ज़्यादा दोनों मियाँ बीवी कमाना और खाना और अय्याशी मारना। तो इसी के साथ मैं चाहूंगी इजाज़त। Thank you so much for watching, bye bye, अल्लाह हाफिज़।